यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ 36 गड़ के सुक्मा में शुक्रवार को शहीद हुए यूपे के शेत्र खोजवा मंजरे गाउ नरेनी के जवान अनिल कुमार मौरे की शहादत को सलामी आज दी जाएगी और इसी के लिए प्रिशास्तन की ओर से सभी तयारिया भी पूर्जी कर लिगए है ऐसो अमेठी शिवा कांत ने ये जानकारी दी है कि सियार पी एफ के अधिकारियों से प्राप्त सुचना के अनुसार नकसली हमले में शहिद जवान के शव को रायपूर भेजा गया है जहां शहिद का सैनिक समान के साथ उनको अंतिम विदाय दी जाएगी और पोस्ट माटम के बाद जो है पूरे स्थैनिक सम्वान के साथ शहीद का शव पैतरिक गाउन लाए जाएगा आपको बता दे कि जवान अनिल मौरे 36 गड़ के सुकमा में से रप्याइफ उपन रिक्षक के पद पर तयाना थे शहादत के सुचना से पूरा परिवार सदमे म हैं शहीद अनिल मौरे अपने परिवार में अपने तीन भाईयों में सबसे बड़े थे उनके चार बच्चे भी हैं जिनमें दो बेटे और दो बेटिया है कि अ कर दो कर दो